हेलो फ्रेंड्स, आज अपन बनाएँगे CALCIUM BLOCKS अपने bird के लिए। और ये क्यों ज़रूरी होता है आपकी bird के लिए, ये भी मैं बताना चाहूँगा। CALCIUM BLOCK आपकी bird को CALCIUM प्रोवाइड करता है। जब वो एग ले करती है तो वो जो CALCIUM अपने बॉडी में एब्जॉर्ब रखती है उसका यूज़ करके अंडे का शेल बनाती है। तो इससे उसकी बोन्स जो हैं वो थोड़ी वीक होने लगती हैं, इसलिए अपन को CALCIUM BLOCK देते हैं जिससे उसकी बॉडी का जो CALCIUM कम हुआ है वो रिकवर कर ले। और वो अगर एग देने के टाइम CALCIUM BLOCK खाती है तो जो एग शेल है वो बहुत ही अच्छा बनेगा। तो चलिए अपन स्टार्ट करते हैं बनाना। इसके लिए आपको डिस्पोज़ल चाहिए, एक वायर चाहिए, मेटल वायर, और प्लास्टर ऑफ पेरिस। आप प्लास्टर ऑफ पेरिस का ही यूज़ कीजिएगा, क्योंकि उसके अलावा आप कुछ भी यूज़ करेंगे तो उसमें केमिकल्स मिले हुए होते हैं जो कि आपके bird के लिए बहुत ही हानिकारक होते हैं, इसलिए आप उनको मत यूज़ करिएगा। सिर्फ बेसिक जो बेस प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है उसको यूज़ कीजिएगा। आप इसको आप कंटेनर में भर दीजिए पाउडर को, और उसमें जो भी बबल्स होते हैं या कुछ सॉलिड पार्टिकल है उसको आप मिक्स करके पाउडर फॉर्म में कर लीजिएगा, पहले बिना पानी ऐड करे पहले। और फिर आप एक वायर को यू शेप में बना दीजिएगा। इसको अपन बाद में अंदर रखेंगे। आप पानी मिक्स कीजिएगा अच्छे से, आप अपना मिक्स पहले प्रिपेयर कर लीजिएगा। उसकी कंसिस्टेंसी जैसे वीडियो में दिखाएगा वैसी होनी चाहिए, ज़्यादा हार्ड भी नहीं चाहिए, ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा पानी भी नहीं मिलाना है आपको, और बिल्कुल हार्ड भी नहीं रखना है। तो आप अपने हिसाब से मिला लीजिएगा पानी और उसको अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा, जिससे एयर बबल्स हों या कुछ भी इसमें सॉलिड हो तो वो आपस में मिक्स हो जाए अच्छे से। और मिक्स करने के बाद अब आप इसमें जो वायर है, आप मेटल वायर, उसको डाल दीजिएगा। एक सेंटीमीटर डीप अंदर तक जाना चाहिए, तभी वो केज में अच्छे से टाइट हो पाएगा और आपके CALCIUM BLOCK को पकड़ के रखेगा। बस इतना करने के बाद आप उसको चार पाँच घंटे के लिए सूखने के लिए छोड़ दीजिएगा धूप में। सूखने के बाद आप प्लास्टिक जो है वो निकाल दीजिएगा, कंटेनर से बाहर अलग कर दीजिएगा, और बस आपका CALCIUM BLOCK रेडी है। चलिए आप इसको केज में लगाते हैं। केज में लगाने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट इसको वीडियो में जैसा दिखाया गया है वैसे करके आपको वायर को टाई कर देना है बाहर साइड से। बस आपका CALCIUM BLOCK आपके केज में लग चुका है। बस आप ध्यान दीजिएगा कि जहाँ भी परचेस हो उसके ऊपर ही लगाएगा, जिससे bird आपका आसानी से उसको खा ले, उसको वहाँ तक पहुँचने में ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। और आप इसे ब्रीडिंग सीज़न में ज़रूरी रख दीजिएगा, जिससे आपकी bird को CALCIUM की कमी ना हो और उसकी बोन्स जो हैं वो वीक ना हो, क्योंकि उसके बाद वो bird आपकी बहुत प्रॉब्लम में रहेगी, इसलिए आप उसको CALCIUM BLOCK दीजिएगा। चलिए thank you. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। Thank you.